नमस्कार दोस्तों हमारी YouTube चैनल ऐश्रो ग्यार में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको इस वीडियों में बताने जा रहे हैं अपने खोए हुए प्यार को वापिस कैसे पाएं दोस्तों क्या आपका प्यार आपसे दूर चला गया है आप अपनी प्यार को वापिस पाने के लिए यूटूब पर टोट के मंतरा सर्च कर रहे हैं आज का वीडियो दोस्तों उन लोगों के लिए हैं जो किसी से प्यार करते हैं लेकिन वो उसको छोड़ कर चला गया है दोस्तो आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है आज किस वीडियो में आपको बताएज आएगा कि प्यार क्या होता है और प्यार दो जाने के कारूं क्या होते हैं और उसके बाद आप अपने खोई हुए प्यार को बिछडे हुए प्यार को वापीस अपनी जिन्दगी में कैसे ला सकते हैं दोस्तों देखे हमारे जीवन में एक समय ऐसा होता है जब हम प्यार में पढ़ जाते हैं लेकिन कुछ कारणों से उस प्यार को खत्म करना पढ़ जाता है हमें ब्रेकप का सामना करना पढ़ता है ऐसे में आपको उस वेक्ति को बोले की जरूरत होती है जिसने आपको चोंट पहुंचाई और आपको ब्रेकप करना पढ़ा उस इनसान के लिए आपको दोखा खाना पढ़ा एक समय था जब उस वेक्ति के नाम ने आपके दिल में प्यार पैदा कर दिया था लेकिन अब उस वेक्ति के साथ ब्रेक अप हो गया है जब ब्रेक अप होता है तो महसूस करते हैं कि हम दर्द की इस बड़ी दुनिया में खोज चुके हैं और हम सही रास्ते पर आने और अपनी जीवन के साथ आगे बढ़ने का सही तरीका नहीं खोज पा रही हैं हम दोस्तों अपने खोई हुए प्यार को वापिस लाने के लिए भटकते रहते हैं दोस्तों हम वास्तम में चाहते हैं कि ब्रेक अप का दर्द जल्द से जल्द खतम हो जाए लेकिन जैसा कि जीवन में सब कुछ चलता है और समय लगता है इतना समय आपको अपने आपको ब्रेक अप के दर्द से बाहर आने के लिए देना होगा लेकिन हमारे दिमाग में मुखे स्वाल यही आता है कि क्या मैं अपने प्रेमी को कभी बूल सकता हूँ क्या मैं अपने प्यार को फिर से हासिल कर सकता हूँ या कर सकते हूँ लेकिन असली स्वाल यह है कि किसी वेक्ति को कैसे बुलाया जाए या किसी वैक्ति को वापिस लाया जाए या तो बुलाया जाए या वापिस लाया जाए दो ही रास्ते होते हैं जिसके लिए आप एक बार सच्ची बावना रखते थे मेरी राये में इसका कोई असान तरीका नहीं है मैंने भी एक ब्रेक अप का अनुभव किया है लेकिन इसके बारे में सोचना बंग कर दिया है इसलिए मैं आपको अतीत को बुर्णने के उपाए बताने जा रहा हूँ और आपने खोई हुए प्यार को आप वापिस पा सकते हैं क्योंकि दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आपका प्यार सच्चा था और आप चाहते हैं कि आपका प्यार फिर से आपकी जिन्दगी में लोट आए तो दोस्तो आपको खोई प्यार को वापिस पाने के लिए उपाए डूढने होंगे उपाए करने होंगे और मंतरा का जाप कर तब ही दोस्तो आपका प्यार आपकी जिन्दगी में लोट किया सकता है दोस्तो अगर मैं प्यार की बात करूँ तो दोस्तो कहते हैं कि लोग इस दुनिया में आते हैं और चले जाते हैं रास्ते में गिरे कुछ फूल समेट ले जाते हैं दोस्तो इस दुनिया में अगर आप और हम आई है तो कभी ने कभी किसी ने किसी परस्तीती में या तो प्यार करते हैं या प्यार होते देखते हैं और दोस्तों देखिए जब दो लोग मिलते हैं प्यार करते हैं तो बिछड़ना तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती क्योंकि दोस्तों देखे जब दो लोग आपस में प्यार करते हैं या बात चीत करते हैं तो उनकी बीच में कभी न कभी कोई छोटी मोटी अनबन हो जाती है तो उसके कारण वो अपने प्यार को खो देते हैं तो दोस्तों क्या आपकी जिन्दगी में कोई ऐसा इनसान है जिसे आप वापिस लाना चालते हैं क्या आपकी जिन्दगी में कोई ऐसा इनसान था जिससे आप बहुत प्यार करते थे और वो आप इससान आपको छोड़कर चला गया किसी दूसरे इनसान के लिए और आप दिन हम आपको आपके खोए हुए प्यार को वापिस पाने में आपकी मदद करेंगी। हम दोस्तों आपको ऐसे उपाए और टोट के अवगत कराएंगे, जिसका प्रियोग करके आप अपने बिछडे हुए इंसान को वापिस ला सकते हैं। दोस्तों देखिए प्यार, प्यार होता है, चाहिए पती-पतनी के बीच हो, या प्रेमी-प्रेमी का के बीच हो, यानि कि चाहिए शादी से पहले का प्यार हो, या शादी के बाद का प्यार हो, आप इस शोटके के दुवारा दोस्तों अपने पुराने से पुराने प्यार को हासीर कर सकते हैं दोस्तों देखिए अगर पती-पतनी है उनके बीच में प्यार नहीं रहता तो दोस्तों ये भी एक प्यार खतम हो नहीं होता है दोस्तों देखिए अगर आप चाहते हैं कि आपका प्यार आपकी जिन्दगी में लोट आए वापिस आजाए तो दोस्तों आपको क्या करना होगा ध्यान से सुनने होगे टोटको टोटके का प्रयोग ध्यान से करना होगा विश्वास करना होगा दोस्तों सबसे पहले हम आपके समख से एक बड़ा ही सरनुक्सा बताने जा रही हैं जिसका प्रयोग करके आप अपने साथी को वापिस ला सकते हैं आपको दोस्तों सबसे पहले एक केला लेना है और फिर उसे छोटे छोटे टुकुडों में काट देना है अब उन टुकुडों को बिचका कर दोस्तों आपने एक अच्छे तरीके से लेप बना देना है अब लेब बना बनकर प्यार हो जाए आपने उसके अंदर गोरोचन मिला देना है अब दोस्तों आपने क्या करना है इस लेब को अपनी सील के ओपर लगाना सुरू कर देना है दोस्तों ऐसी मानता है कि इससे आपके अंदर इतनी अकर्शन शक्ति बढ़ जाएगी कि आप आएंगे आपका प्यार आपकी और खीचा चला रहा है दोस्तों यह नुक्सा आपकी अंदरूनी अकर्शन शक्ति को बढ़ा देगा और आपके फोहे हुए प्यार को वापिस ला देगा दोस्तों दूसरा उपाई है दूसरा टोटका है जोती सुपाई गरेलो उपाई है दोस्तों यह आपने नारियन लेना है दतूरा लेना है और कपूर लेना है तीनों को दोस्तों आपने बराबर मातरा में पीज देना है अब आपने एक मिशन प्यार कर लेना है और उसको किसी अच्छे सहग में मिला देना है अब आप नेमे त्रोप से इसका तिलब अपने माथे पर लगाएं इससे आप आएंगे कि दोस्तों जिन जिन लोगों से आप प्यार करते थे वो आपके करीब आ रही है दोस्तों ये कीर मालिये अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका प्यार फिल से लोट आएगा दोस्तों अगर पती-पतनी के बीच में प्यार कम हो जाए तो उसके लिए क्या करना चाहिए दोस्तों अगर आप अपने पती के साथ बोजन कर रहे हो एक महीला के लिए टोटका है एक पुर्श के लिए भी ये टोटका हो सकता है अगर आप अपने पती-पतनी के साथ बोजन कर रहे हो आप दोनों में दिख्टे हो रही है प्रिशानी आ रही है अनबन हो रही है तो दोस्तों यदिक मानिए आपका प्यार आपकी जिन्दगी में लोट आएगा तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताए आपको ये वीडियो कैसी लगी और दोस्तों आप वीडियो को लाइक करें वीडियो को शेर करें और यूटूब चैनल एश्ट्रो ग्यान को सब्सक्राइब करें अगर आपके मन में किसी भी बात को लेकर कोई परिशानी हो रही है तो आप हमें कमेंट के जरी बता सकते हैं और दोस्तों हमने अपने यूटूब चैनल में इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है इससे लेटर हमने जो वीडियो डिस्क्रिप्शन बोक्स में भी दी हुई है और आई बटन के भी लगाई हुई है और एन सत्रीन में भी लगाई हुई है और प्रेलिश्ट में भी दी हुई है तो दोस्तों उसका लिंक आपको वीडियो में मिल जाएगा तो आप उन वीडियो को भी जरूर देखे दोस्तों आप वीडियो को देखने के बाद दोस्तों उसके बाद अपने खोए हुए प्यार को हासिल कर सकते तो दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिये गए नमबर पर पोल कर सकते पांजी से